हे गाईस मैं हूँ क्रिक शेफ तो आप सभी का दिल से स्वागत हैं मेरे चैनल पर तो आज की डिश में मैं बात करने वाला हूँ अभी तक जितने भी ICC टूर्णामेंट्स हुए हैं हरे कैटेगरी के फर्स्ट विनर्स के बारे में एंड कौनसी टीम सबसे ज़ादा डॉमेनेटिंग रही है हरे कैटेगरी एंड जो सबसे पहले जो कैटेगरी है वो है विमेंस की तो उसमें जो फर्स्ट टूर्णामेंट वो है ICC ODI World Cup जिसको खेला गया था 1973 में एंड उसको सबसे पहले जिता था इंगलेंड ने एंड उसक जो की सबसे ज़्यादा डॉमेनेटिंग रही है अभी तक देन इसमें जो सेकेंड टूर्णामेंट है वो है T20 World Cup जिसको सबसे पहले खेला गया था 2009 में एंड उसको भी इंगलेंड ने ही जीता था एंड इसके अभी तक टोटल कुछ 7 एडिशन हो चुके हैं एंड आउट ज़रूर और बहुत जलन लगेगा तो जो नेक्स कैटेकरी है वो है मेंस की इसमें जो फर्स टूर्णामेंट है वो है ODI World Cup जिसको सबसे पहले खेला गया था 1975 में एंड उसको जीता था वेस्ट इंडीज ने एंड इसके अभी तर टोटल 12 एडिशन हो चुके हैं उन में से पांच बार जिता है ऑस्टेलिया ने एंड जो नेक्स टूर्णामेंट है वो है ICC नौक आउट टूर्णामेंट जिसको हम जानते हैं ICC Champions Trophy के नाम से भी जिसको सबसे पहले खेला गया था 1998 में एंड उसको जिता था South Africa ने एंड इसके टोटल कुछ 8 एडिशन हो चुके है और आउट ओफ विच दो-दो ट्रोफी इंडिया एंड और ऑस्चेलिया के पास है और जो थर्ड टूर्णामेंट है वो है ICC T20 World Cup जो की सबसे पहले खेला गया था 2007 में इसको सबसे पहले जीता था Team India ने और इसको अभी तक कुछ 7 एडिशन हो चुके हैं और सबसे मैक्सि जीता है West Indies ने वह है two times एंड जो लास्ट टूर्णामेंट है इस केटेगीरी का वह है ICC World Test Championship जिसको सबसे पहले खेला गया था 2021 में और उसको जीता था New Zealand ने इसका जो second cycle है वह अभी working progress है तो हमें मालूम है कि यार इस डिश में इस केटेगीरी में एक ट्रॉफी के तड़ लगा बहुत जल्दी लगेगा तो उससे क्या होगा कि हमारी डिश में चारो तड़के के स्वाद होंगे I mean चारो प्रॉफी होंगी हमारे पास जो next category है वह है Under 19 की तो उसमें जो टूर्णामेंट है उसका नाम है ICC Men's ODI World Cup जिसको खेला गया था 1988 में उसको जीता था Australia ने है विमेंस के लिए एक Under 19 T20 World Cup अरेंज किया है in 2023 जो की खेला जाएगा बंगलादेश में and I hope इस वीडियो में आप सभी को थोड़ा स्वाद आया होगा मेरा मतलब है कि थोड़ी इंट्रेसिंग या फिर थोड़ी इंफरमेटिव लगी ज़रूर होगी तो अगर वीडियो थो